नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर स्मिता। आयुर्वेद एक वरदान में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे आर्थराइटिस के बारे में। आर्थराइटिस बहुत ही ज़्यादा कॉमनली पाया जाने वाला और ख़ास करके के औरतों में पाया जाने वाला एक रोग बन चुका है आज। तो आर्थराइटिस के बारे में थोड़ा सा आपको पहले बताएंगे कि आर्थराइटिस होता क्या है। आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लेमेशन। जब आपके जॉइंट्स के जो कैप्सूल होता है कि जॉइंट्स का कैप्सूल है या जॉइंट का स्पेस है, उसके बीच में इन्फ्लेमेशन आने लग जाए, बोन्स की क्वालिटी डिटोरिएट होने लग जाए, या आपके मसल्स जो हैं वो प्रॉपर तरीके से उस स्थिति में ना रहें जैसे कि पहले वो काम करती थी, तो वो एक तरह से आर्थराइटिस की श्रेणी में आ जाते हैं। आर्थराइटिस बेसिकली मेनली तीन टाइप का ज़्यादा होता है, जिसमें से बहुत कॉमनली जो पाया जाता है वो या तो ऑस्टियोआर्थराइटिस है या रूमेटाइड आर्थराइटिस है। जो ऑस्टियोआर्थराइटिस है उसमें क्या है कि इसमें जो वेदना और संवेदनशील इसको कम माना जाता है as compare to rheumatoid arthritis. लेकिन जो मेन फीचर है जिससे कि जन सामान्य या कोई रोगी परेशान होता है वो है पेन, पेन, डिस्कम्फर्ट। तीसरा, जॉइंट्स में इस तरह से स्टिफनेस आ जाती है कि वो रोज़मर्रा के या दिनचर्या के काम को ढंग से कर नहीं पाता। तो यही एक कारण होता है जिसकी वजह से पेशेंट डॉक्टर के पास आता है। अब पेशेंट ने एक चीज़ को सबसे पहले वो रियलाइज़ करता है, मेरे काम पहले की स्पीड से भी नहीं हो रहे हैं और पहले के मुताबिक मेरी बॉडी में डिटोरिएशन भी आ रहा है। अब इस पे थोड़ा सा चर्चा करते हैं कि होता क्या है, कैसे फिजियोलॉजिकली चेंज होता है। आपके जो जैसे आप काम करते हैं, आपके काम के जैसे जॉइंट की मोबिलिटी में फ़र्क आ जाना, सुबह उठने के बाद आपको ये फील होना कि आपके जॉइंट्स जो हैं अकड़ चुके हैं या थोड़ा सा पेन या स्टिफनेस ज़्यादा वाली चीज़ आपको फील हो रही है, तो आप बिल्कुल एक तरह से अलर्ट हो जाएं। ये आपका एक रेड फ्लैग या सिग्नल है कि अब आपको थोड़ा सा अपने पे ध्यान देने वाली एक स्थिति बन चुकी है। अभी मोटा मोटी अगर हम बात करें कि आर्थराइटिस सबसे ज़्यादा उन लोगों को आ, मतलब इफ़ेक्ट करता है या उन लोगों को बहुत ज़्यादा वो एक रेड जोन में आते हैं जो लोग बहुत ही ज़्यादा वात को बढ़ाने वाला आहार खाते हैं। हाँ, क्योंकि आहार जो है वो सबसे पहले एक रोग को लाने का और रोग को भगाने का दोनों का ही एक कारण बनता है। अभी हम वात को बढ़ाने वाला आहार, जैसे मैं बता दूं कि बहुत ज़्यादा जो है, बहुत रूक्ष आहार है या बहुत जो बोलते हैं जिसको अभिसंधि आहार है, मसालेदार आहार है, दूध है या दूध से बनी हुई चीज़ें हैं, ये वात को बढ़ाने वाला आहार माना जाता है। जो वात है, एक तरह से वात प्रधान आर्थराइटिस को माना गया है। वात को ठीक करने के लिए, उसको हटाने के लिए बहुत सारी औषध का आपके चरक में भी और बहुत सारे ऐसे आयुर्वेद के ग्रंथों में वर्णन है जिसको हम बहुत ही अहम मानते हैं और उनके बिना इलाज संभव नहीं है। तो कुछ इसमें से बहुत सारी ऐसी औषध हैं जैसे अजमोदादी चूर्ण है या आपका गिलोय है या आपको अश्वशिला कैप्सूल्स हैं हमारे, सिंहनाद गुगुल है, ये बहुत ही फ़ायदेमंद और हाईली इफ़ेक्टिव मेडिसिन्स पाई गई हैं जिससे कि आप आराम से अपने आप को वियर एंड टीयर से बचा भी सकते हैं और आगे से इस चीज़ को रोकने के लिए भी बहुत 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 सहायक ये दवाइयाँ या औषध मानी गई हैं। अभी आ, मैं बात कर रही थी कि रूमेटाइड आर्थराइटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस की। तो जो रूमेटाइड आर्थराइटिस है इसको आम वात बोला गया है। आम एक ऐसा शब्द है जो अपने आप में एक तरह से सावधानी या डेंजर का साइन है। आम अनडाइजेस्टेड फूड से बनता है। जब फूड प्रॉपरली डाइजेस्ट होके और अपने एसिमिलेशन के फॉर्म में नहीं आता तब तक, मतलब ये जो प्रक्रिया जब तक पूरी नहीं होती तब बॉडी क्या है, एक चिपचिपा सा मटेरियल बना लेता है जिसको आंव बोला जाता है, जिसको आंव की संज्ञा दी जाती है। आंव अगर आपके पेट में जाएगा तो वो आपको अलग एक इफेक्ट लेके आएगा, अगर वो हार्ट की तरफ जाएगा तो वो क्लॉट भी बना सकता है, अगर वो किसी और चैनल्स में जाएगा तो वो अलग तरह के प्रभाव लेके आएगा। लेकिन अगर यही आंव आपके स्रोतों में और जो जॉइंट्स है उसके स्रोतों में चला जाएगा तो वो अपना एक जो इफ़ेक्ट लेके आता है उसको आंव वात रूमेटाइड आर्थराइटिस की संज्ञा दी जाती है। अब रूमेटाइड आर्थराइटिस एक तरह से बहुत जटिल रोग के श्रेणी में इसको हम रखते हैं और ये जटिल इसलिए है कि आप जितना भी इसको ऑयलेशन या ऐसी थेरेपीज जिसको पेशेंट सोचेगा थोड़ा सा इसमें हम मसाज कर लें, थोड़ा ऑयल लगा दें या कुछ इसमें इस तरह से हीट हम ज़्यादा दे दें तो हम ठीक हो जाएंगे, तो वो एक तरह से मिथ्या का काम करता है या एक तरह से ये अपथ्य का काम भी करेगा। तो इसमें रूक्ष स्वेदन हमें देना पड़ता है, तो रूक्ष पोटली या रूक्ष स्वेदन हम इसमें देते हैं। तो उससे क्या होता है कि आंव का पाचन शुरू होता है शरीर के अंदर और जो आपकी प्रेजेंट सिनेरियो की कंप्लेंट्स हैं वो धीरे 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 करके वो डिमिनिश होनी स्टार्ट हो जाती हैं या कम होनी स्टार्ट हो जाती हैं या अलग होनी स्टार्ट हो जाती हैं।
इसकी प्रेजेंटेशन जो है एक तरह से रोगी इसी तरह से देता है कि आपके जॉइंट्स है, फिंगर्स के नकल्स हैं या आपके रिस्ट जॉइंट है या आपके पैरों में एक तरह से गांठें गांठें का पड़ जाना या स्वेलिंग का आ जाना, रेडनेस का हो जाना, ये एक मार्क्ड फीचर पेशेंट लेके आता है, रोगी लेके आता है, जिसको हम पहले आव पाचक औषधियों से, जैसे अजमोदादी चूर्ण है, इससे हम उसको आम का पाचन करते हैं। उसके बाद कहीं जाके हम उसको पंचकर्मा के और प्रोसीजर्स, जैसे आपका ऑर्थोग्रिड बस्ती है या आपकी और भी बस्तियां हैं, अनुवासन बस्ती है, इन सब चीज़ों से उसको हम सॉर्ट आउट करते हैं। आंव का पाचन किया जाता है। आंव के पाचन के बाद आपके, जैसा कि मैंने बोला, आहार का भी एक मुख्य रोल पाया जाता है। इसमें दूध और दूध से बने हुए जो भी पदार्थ हैं, अब उसको रोकते हैं, बोलते हैं पेशेंट को कि आप इसको ना लें। इन सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव चीज़ होती है आप थेरेपी को एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ एक्सेप्ट करते हैं। अगर आप थेरेपी को एक थेरेपी और संशय के दृष्टि से देखेंगे या संशय की दृष्टि से एक्सेप्ट करेंगे तो फिर वो इतना इफ़ेक्ट नहीं लेके आएगी जितना कि आपको एक पॉजिटिव माइंडसेट से ली गई आपकी थेरेपी जो है इफ़ेक्ट में अपने बॉडी में लेके आती है। आर्थराइटिस से बचने के सबसे ज़्यादा उपाय तो यही है कि आप रूक्ष जो भोजन है या बहुत ज़्यादा तीखा भोजन है वो आप ना करें, क्योंकि बचाव ही बीमारी से छुटकारे पाने का सबसे पहला स्टेप होता है, सबसे पहला कदम होता है। तो हमारे पास आने से पहले हम उसको पेशेंट को बचाव के रास्ते बताते हैं कि आपको ये ये रास्ता अपनाएंगे तो आपको इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी, मतलब इस तरह की चीज़ों के आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ में हम आंव के पाचक को तो हम करते ही हैं, कुछ ऊपर से भी लगाने वाली चीज़ें होती हैं, बस्तियां होती हैं, या तो वो इंटरनल बस्ती होगी या वो एक्सटर्नल बस्ती होती है। बस्ती का मतलब होता है एक चैम्बर। हम क्या करते हैं, जैसे जहाँ पे भी पेशेंट को ज़्यादा पेन है, जैसे कटी में पेन है, मतलब बैक में पेन है, तो हम कटी बस्ती पेशेंट को देते हैं, उतने एरिया में घेरा बना देते हैं और उसको घेरा बनाने के बाद उसमें ऑयलेशन होता है। जैसे आपके कोई भी ऑयल हम अपना लेते हैं, उससे क्या करते हैं, उसको उतने टेम्परेचर पे रखा जाता है जिससे कि बॉडी में जो आम का पाचन वाला काम भी और दूसरा जो काम है पेन को निकालने वाला काम भी, दोनों काम हो सके। और फिर उसको चेंज करके 40 मिनट्स का ये प्रोसीजर होता है, उसको चेंज करके फिर उसमें स्थानिक जो है हम जो है स्टीम देते हैं। उसके बाद में कुछ इंटरनल बस्ती के इंटरनल बस्ती के अंतर्गत आता है अनुवासन बस्ती। अनुवासन बस्ती से क्या है, इंटरनल जो ऑर्गन्स है उसका एक तरह से रिजुविनेशन होता है, उसका जैसे ब्लड सप्लाई है, नर्व सप्लाई है, वो भी सब क्लियर होती है उससे, और ज़्यादा वो मतलब और ज़्यादा पुष्ट तरीके से काम कर सकती हैं और एक तरह से इसके एक सुधार में और अच्छा एक इफ़ेक्ट, एक तरह से एक इसको कैटलिस्ट के का नाम दे सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हम इसमें शामिल करते हैं। और इन सब चीज़ों के बाद में जो भी चीज़ें हैं घर पे होम प्रोग्राम भी एक बहुत एक एक अहम भूमिका लाता है। तो इसमें होम प्रोग्रामिंग के अंतर्गत कुछ एक्सरसाइजेस भी करना बहुत ज़रूरी है। इन सब चीज़ों के उससे आ, हमारे इस इन जटिल रोगों में हमें जीत हासिल हो सकती है। और सबसे पहला चीज़ का तो मैं यही बोलूँगी कि सबसे पहले इसको आने से ही रोका जाए। उसके बाद अगर ये चीज़ आती है तो अगर आर्थराइटिस आता है तो आपको अगर पहला साइन मिलता है स्टिफनेस का, पेन का, या कहीं पे भी किसी भी तरह से रेडनेस आपको मिलती है जॉइंट पे, तो आप उसको नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि एक के बाद दूसरी चीज़ का या दूसरे रोग का आना इट्स नॉट कोइंसिडेंस, ये एक पूरा एक सीरीज़ होता है। अगर आप उसको नज़रअंदाज करेंगे तो वो तीसरी चीज़ में कन्वर्ट होएगा। आशा है आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगली बार मैं एक नई बीमारी के इलाज के साथ फिर दोबारा से उपस्थित होंगी। तब तक के लिए नमस्कार।